Welcome back friends, this is Current Affairs Funda. आज हम बात करेंगे Blood Relation से रिलेटेड एक पजल की। ये क्वेश्चन आपके आईबीपीएस पीओ या क्लर्क में ऐसे क्वेश्चंस आ सकते हैं और या फिर आपका आरआरबी का एग्जाम्स हो वहां पर भी ऐसे क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो ये थोड़े से ट्रिकी क्वेश्चंस होते हैं और इनके लिए क्या करना है, आपको एक फैमिली ट्री और इसके अंदर जो कंडीशंस दी हैं क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ना। मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, पजल का क्वेश्चन कोई भी अगर आपके एग्जाम्स में आता है कभी भी, तो आप उस क्वेश्चन को जितना ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे और उसके बाद जो इन्फॉर्मेशन दी होगी उसको पेपर पे आप नोट डाउन कर लो, तो क्या होता है कि हमें बार-बार क्वेश्चन देखना नहीं होता है और फिर जितनी सटीक इन्फॉर्मेशन वहां पर दी होती है उसके ब्याह पर हम उस क्वेश्चन को ड्रॉ कर देते हैं। तो आज हम ऐसा ही कुछ आपके सामने एग्जाम्पल लाए हैं। अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने डाउट्स जो हैं वो कमेंट बॉक्स में आप जरूर पूछें और साथ में इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों तक शेयर भी करें। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन में कहा गया है study the following information and give in the answer carefully. ठीक है, जो भी इंफॉर्मेशन दी है ये आपको चार पॉइंट की इंफॉर्मेशन पढ़नी है, प्लस इसका आपको Blood Relation की टर्म्स में समझना है। कहा गया है इन अ फैमिली, एक परिवार के अंदर ऑफ सिक्स पर्सन, मतलब कि छह लोगों का एक परिवार है। देयर आर टू कपल्स, उसके अंदर दो कपल हैं। कपल का मतलब ये होता है कि एक कपल में एक मेल फीमेल होगा, दूसरे कपल में एक फीमेल मेल और फीमेल। तो क्या कह सकते हैं कि दो कपल है। ओके, तो इसका मतलब मुझे अभी यहां पर श्योर पता चल गया कि दो मेल तो यहां पर है ही और साथ में दो फीमेल भी हैं। ठीक है, चार लोग हमने बना लिए और टोटल कितने पर्सन है, छह पर्सन की फैमिली है। ओके, अब इसके आगे पढ़ते हैं। इसमें कहा गया है द लॉयर, जो भी लॉयर है is the head of the family, वो कौन है, हेड ऑफ द फैमिली है, and has only two sons. जब हेड ऑफ द फैमिली हमने यहां पर कह दिया तो सबसे बड़ा हिंट यहां पर यह दे दिया कि उसके नीचे ही लोग आएंगे। ओके, उसके ऊपर नहीं अभी आएंगे। हेड ऑफ द फैमिली का मतलब कौन होता है, जो परिवार का मुखिया होता है, तो परिवार के मुखिया के नीचे के लोगों की यहाँ पर बात की जाएगी। ओके, तो लॉयर जो है वो हेड ऑफ द फैमिली है, तो हमने यहाँ पर लॉयर को बना दिया हेड ऑफ द फैमिली। अभी इसका जेंडर कंफर्म नहीं है कि ये प्लस या माइनस होगा, ठीक है, मतलब मेल या फीमेल होगा। आगे क्वेश्चन कहता है and has only two sons, लेकिन इसके दो बेटे हैं, तो दो बेटे हैं, यहाँ पर हम दो सन बना दे रहे हैं, तो एक सन ये और एक सन ये। ओके, दो सन बना दिए, उनका नाम क्या है, मुकेश और राकेश। तो एक का नाम क्या है मुकेश और एक का नाम क्या है राकेश। ठीक है, फिर कहा गया है बोथ आर द टीचर्स, दो के दोनों लोग क्या है, वो टीचर हैं, तो ये भी आपका टीचर हो जाएगा और ये भी आपका टीचर हो जाएगा।
ठीक है, इनके प्रोफेशन भी हमें पता चल गए। अगर मैं थर्ड कंडीशन को पढ़ता हूं, इसमें कहा गया है Mrs Reena and her mother, मतलब रीना और उनकी मदर इन लॉ, ठीक है, रीना और उनकी mother in law both are the lawyers, दो की दोनों क्या हैं, लॉयर है। ओके, तो यहां से मुझे पता चल गया कि दो फीमेल की यहां पर बात हो रही है और दो की दोनों फीमेल क्या है, वो लॉयर है। तो ये जो लॉयर है इसमें से पॉसिबिलिटी ये हो सकती है कि कोई रीना हो या फिर रीना की मदर हो। ओके, तो अगर मैं यहां पर इसको रीना बनाता हूं तो रीना की मदर के लिए मुझे एक जो मदर इन लॉ रीना की बनानी होगी, एक जनरेशन ऊपर जाना होगा, लेकिन लॉयर क्या है, हेड ऑफ द फैमिली है। तो यहां से ही हमें समझ में आ जाना चाहिए कि रीना जो है वो नीचे आएगी और लॉयर जो है वो कौन है, हेड ऑफ द फैमिली भी है। और रीना की जो मदर इन लॉ है, ओके, मतलब रीना के हस्बैंड की मदर, ठीक है, वो कौन है, मदर इन लॉ है, ठीक है। यहां से एक चीज मुझे क्लियर हो गई। तो अभी हम इस इंफॉर्मेशन को होल्ड पे रखते हैं, नीचे आप एक बार पढ़ो, आपको और कंफर्म हो जाएगा। आगे कहा गया है मुकेश की वाइफ जो है वो डॉक्टर है, तो मुकेश ये रहा, टीचर है मुकेश, और इसकी वाइफ, यहां पर मैं इसकी वाइफ बना रहा हूं, और ये कौन है, बाई प्रोफेशन कौन है, ये डॉक्टर है, ठीक है, मैंने इसको डॉक्टर बना दिया। तो जैसे ही ये डॉक्टर बनाया और यहां पर दो आपके लॉयर हैं, ठीक है, रीना और रीना की मदर इन लॉ और ये वाइफ, तो तीन फीमेल हो गए। तो यहां पर फीमेल मेंबर कितने हो गए, तीन फीमेल मेंबर हो गए, ठीक है। आप ध्यान रखना कि आगे का लाइन पढ़ो, इसमें कहा गया and they have a son named as a Ajay, और इनका एक बेटा भी है, उसका क्या नाम है, सन है इनका जो मेल होगा, और उसका नाम क्या है, अजय। तो यहां से पहले ही हमें जो दो मेल मिल चुके थे और तीसरा मेल उनका सन मिल गया। तो देखो फैमिली बैलेंस हो गई, छह लोगों में तीन मेल और तीन फीमेल यहां पर हमारे आ गए, ठीक है। अब हम कंडीशन की बात करते हैं। अगर आप लॉयर को मेल बना देते हो, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, यहां पर चार मेल हो जाएंगे और क्वेश्चन आपका गलत हो जाएगा। तो मुझे क्या करना है, राकेश जो टीचर है इसकी जो वाइफ होगी, ओके, वो कौन होगी, वो होगी मीना, ठीक है। और मीना का प्रोफेशन क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका लॉयर। और मीना की मदर इन लॉ, मतलब मीना के जो हस्बैंड है उनकी मदर, वो कौन हो जाएंगी, ये मदर इन लॉ, ठीक है। तो ये भी आपकी फीमेल हो जाएंगी। तो अगर मैं क्या कहूंगा, मीना की मदर इन लॉ कौन है, ये लॉयर है, और मीना अपने आप में लॉयर है। सारी कंडीशन यहां पर हमारी सेटिस्फाइड हो रही है, ऐसी कोई कंडीशन नहीं है जो सेटिस्फाइड नहीं है। और बात रही अजय की, तो अजय का मुझे प्रोफेशन भी यहां पर नहीं पता है कि अजय कौन है। ये पता है कि अजय सन है और किसका सन है, मुकेश का बेटा है अजय। अब आते हैं इसके ऊपर जो आधारित क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो भी इंपॉर्टेंट है, उन क्वेश्चन को एक बार आप जरूर देख लें।
पहले क्वेश्चन में कहा गया है which of the following is definitely a couple, इसमें से कौन सा एक डेफिनेटली कपल है। तो लॉयर और टीचर की यहाँ पर बात की गई है। तो देखो यहाँ पर ध्यान देना, ये आपका कौन है, लॉयर है, और ये कौन है, टीचर है। तो ये दोनों क्या है, हस्बैंड और वाइफ है, क्योंकि राकेश की वाइफ कौन है, मीना है। तो ये दोनों कौन हुए, हस्बैंड और वाइफ हुए। और यहाँ पर कौन कपल था, टीचर और एक डॉक्टर का एक कपल यहाँ पर बन रहा था, ठीक है, बाकी यही दो कपल बन रहे हैं। तो मैंने देखा टीचर और लॉयर, तो देखो टीचर और लॉयर का कपल आपको मिल गया। फिर कहा है डॉक्टर और लॉयर का कोई कपल नहीं है, टीचर टीचर का कोई कपल नहीं है। तो पहला ऑप्शन हमें मैच कर रहा है क्योंकि यही दिया हुआ है। इसके अलावा अगर आपको ऑप्शन दिया होता है कि टीचर और डॉक्टर, टीचर और डॉक्टर ये मुकेश वाला ऑप्शन दिया होता है, तब ये भी हो सकता था, लेकिन आपको ये नहीं दिया है, तो इस वजह से हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, पहला वाला। सेकंड क्वेश्चन में पूछा गया what is the profession of Rakesh wife. अब ये मुझे पता था लॉयर के दो बेटे थे, पहला बेटा कौन था, मुकेश था, और दूसरा बेटा कौन था, दूसरा आपका था राकेश। और ये मुझे पता था राकेश की वाइफ मीना थी, और जो कि बाई प्रोफेशन कौन थी, डायग्राम में पीछे आप देख सकते हैं, अगर आपकी कॉपी पर भी डायग्राम बना है तो ये है लॉयर। यही चीज आपसे पूछी गई है कि राकेश की वाइफ का प्रोफेशन क्या है, ये है लॉयर। तो यहाँ से हमारा ऑप्शन नंबर तीन ठीक हो जाएगा, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। इसमें पूछा है how many male members are there in the family. अब देखो मेल मेंबर कितने हैं फैमिली के अंदर, तो मैंने अभी आपको बताया था कि तीन हमारे मेल मेंबर हैं और तीन हमारे फीमेल मेंबर हैं। तो मेल मेंबर फैमिली में कितने हैं, तीन है, थ्री। और आपसे अगर फीमेल पूछा जाएगा तब भी यहाँ पर फीमेल लगाएँगे आप, तीन का, ठीक है। चौथा क्वेश्चन पूछता है what is, what is या वाज अजय's ग्रैंडफादर ऑक्यूपेशन। तो इसके लिए अगर मैं एक बार डायग्राम की ओर मूव करता हूं तो ये क्वेश्चन आपको ढंग से समझ में आ जाएगा। पूछा गया कि अजय के ग्रैंडफादर का ऑक्यूपेशन क्या है, तो ये आपका कौन था, लॉयर थे, और ये फीमेल, और इनके दो बेटे थे, एक बेटा इनका कौन था, मुकेश, और मुकेश का एक सन था, कौन था, अजय। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि what is Ajay's grandfather's occupation. तो अजय के पापा के पापा, अजय के कौन हुए, ये ग्रैंडफादर हो गए यहां पर। तो ग्रैंडफादर का ऑक्यूपेशन क्या है, देखो ये मुझे पता है कि यहां पर लॉयर कौन है, ये फीमेल है, तो इनके कोई ना कोई क्या होंगे, हस्बैंड हुए होंगे, और उनका क्या प्रोफेशन है ये आपको क्वेश्चन के अंदर नहीं दिया हुआ है। तो यहां पर हम कहेंगे कैन नॉट बी डिटरमाइंड, क्योंकि हम इस क्वेश्चन को डिटरमाइन नहीं कर सकते कि क्या अजय के ग्रैंडफादर का ऑक्यूपेशन होगा, तो ये नहीं निकाल सकते। अगर अजय की ग्रैंड मदर का ऑक्यूपेशन कोई आपसे पूछे तब आप बता सकते हो कि ये लॉयर है, लेकिन इनके हस्बैंड जो होंगे उनका आपको पता ही नहीं, क्योंकि हस्बैंड कहाँ है यही मुझे नहीं पता इस फैमिली के अंदर, क्योंकि फैमिली के अंदर केवल छह लोग थे और छह हमने ड्रॉ कर लिए थे, तो इस वजह से ये हो जाएगा हमारा C and D, can not be determined. Okay, लास्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, काफी ट्रिकी क्वेश्चन ये भी है। इसमें पूछा है what is the Ajay's occupation, मतलब अजय का क्या व्यवसाय है। तो मुझे ये पता है कि अजय का कोई ऑक्यूपेशन नहीं है, ठीक है। तो यहां से हम कह सकते हैं C and D can not be determined, क्योंकि हमें ये चीज नहीं पता है। नन ऑफ these आप कब लगाते हैं, देखो नन ऑफ these और सी एंड डी में कुछ लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो नन ऑफ these का ऑप्शन आपको तब लगाना होता है जब आपका सी एंड डी नहीं दिया होगा, लेकिन यहां पर क्या है, सी एंड डी दिया हुआ है, मतलब हम डिटरमाइन कर ही नहीं सकते कि क्या दिया हुआ है। अब अगर कभी आपके लिए ऐसे ऑप्शन दिए जाए टीचर, लॉयर, डॉक्टर, प्रोफेसर और फिर नन ऑफ these दिया जाए, तब आप नन ऑफ these लगा दो, क्योंकि इसमें से तो कोई है ही नहीं, क्योंकि पहली चीज तो हम डिटरमाइन नहीं कर सकते, इसलिए एग्जामिनर ने ऑप्शन आपको सी एंड डी भी दिया है। ओके, तो ये क्वेश्चन आपका थोड़ा सा ट्रिकी था, बहुत ज्यादा नहीं, लेकिन आपको ऐसे क्वेश्चंस भी एक बार बना लेना चाहिए। फाइन दोस्तों, जो भी पजल से रिलेटेड प्लेलिस्ट है वो यहाँ पर मैंने सारी दे रखी है, और साथ में जो इंपॉर्टेंट एसबीआई के एग्जाम्स या फिर आईबीपीएस के एग्जाम्स में पजल आई हैं वो यहाँ पर हैं। और आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें ऊपर लोगो पर क्लिक करके, और हमारे ट्विटर हैंडल को ट्वीट कर सकते हैं एम Current Affairs के नाम से, और साथ में आप हमारा फेसबुक का पेज भी ज्वाइन कर सकते हैं Current Affairs Funda कैफ। इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर करें और इस चैनल को अपना सपोर्ट दें। Thank you friends, have a good day.